हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? जैसे कि आप देख रहे हैं, आज मैं आपके साथ एक नेक का डिज़ाइन शेयर करने जा रही हूँ। ये जो नेक का डिज़ाइन है, ये प्लेकेट वाला होता है और ऊपर की तरफ इसमें राउंड कॉलर लगता है। तो आप देखिए, ये मैंने इसको लेस के साथ बनाया है। आप इसे पाइपिंग के साथ भी बनाकर रेडी कर सकते हो। बहुत ही परफेक्ट ये हमारा नेक बनता है। आपको इसमें जो झोल वगैरह की प्रॉब्लम है, नेक बड़ा छोटा होने की प्रॉब्लम है, वो बिल्कुल नहीं आएगी। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारा बताऊंगी। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम बुकरम पे कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बुकरम ले ली है। बुकरम की जो चौड़ाई है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे बुकरम की चौड़ाई है जो टोटल, वो चार इंच के करीब आप ले लीजिए। यहाँ पे गले की चौड़ाई हम तीन इंच लगा लेते हैं। जितना गला चौड़ा लेना है उससे एक इंच ज़्यादा बुकरम हम ले लेंगे। तो यहाँ पे पहले हम इसके ऊपर कटिंग करेंगे। यहाँ पे तीन इंच पहले इसके ऊपर गले की चौड़ाई लेते हैं। ये फ्रंट वाला पीस है हमारा, और चार इंच डाउन लगाते हैं। तीन इंच चौड़ा और चार इंच नीचे लगाकर ये हमने राउंड कॉलर बनाना है। अगर स्टैंड कॉलर बना रहे हो तो डाउन हमने तीन इंच लेना है। ये चार इंच लिया है हमने। हल्का सा वी करते हुए, गुलाई देते हुए इसको हम कट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा गुलाई नहीं देते हैं राउंड कॉलर में, थोड़ा हल्का सा वी रखना है इसको, और इसको हमने बीच में से कट कर लेना है। आप बोलोगे अभी बुकरम पे लगा रहे थे निशान, तो अभी कटिंग इसकी क्यों कर रहे हो? तो ये वाला जो पीस है हमारा, इसको हमने यूज़ करना है कटिंग के अंदर। इस तरह बंद वाली साइड हम इसे रखेंगे। इस तरह बंद वाली साइड कपड़े की भी और बुकरम की दोनों की बंद साइड रखेंगे और यहाँ से डेढ़ इंच के करीब नीचे रख लेंगे। एक से डेढ़ इंच नीचे रखिए इसको बुकरम के ऊपर, और यहाँ पे इसको बराबर करके हुए ये एक निशान यहाँ पे लगा लीजिए। तो यहाँ पे देखिए डेढ़ इंच के करीब ये हमारा निशान इस तरह आ जाएगा। तो इसे हम साइड में करेंगे बाद में, पहले इसकी लंबाई लगा लेंगे गले की। गला आप कितना डीप डालते हो, तो यहाँ पे हमने गले को डीप डालना है छः से सात इंच। तो यहाँ पे टोटल हम निशान लगा लेते हैं छः या सात जितना भी लगाना है, और नीचे की तरफ हम आठ से साढ़े आठ इंच की एक पट्टी लगा लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसको पहले हल्का सा वी करेंगे और ऊपर की तरफ जो मार्जिन है वो एक इंच का है। ऊपर की तरफ मार्जिन एक इंच का है और उधर से हमने कॉर्नर से उठाया है वी इसको, और एक इंच की पट्टी लगा लेंगे। अब हम नीचे की तरफ चलते हैं। नीचे की तरफ चलकर इसे हम इस तरह हल्का सा वी दे देंगे। तो ये हमारी एक प्लेकेट की पट्टी कट जाएगी। ये कई कई लोगों को प्लेकेट लगाने में थोड़ी दिक्कत होती है, तो ये थोड़ा प्लेकेट वाला ही डिज़ाइन है और ये बना हुआ बहुत परफेक्ट लगता है। अब जैसे सर्दियाँ भी आ रही हैं तो यहाँ पे अब जो कॉलर वाले गले हैं उनका बहुत ज़्यादा क्रेज़ रहेगा लोगों में, तो आपके लिए मैं इसीलिए ये वीडियो बना रही हूँ। ये वाली वीडियो के लिए मुझे बहुत दिन से रिक्वेस्ट आ रही थी, तो इसलिए मैंने इसको बनाया है। अगर आपको पसंद आएगी तो वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमें बताइएगा अपने रिव्यूज़ की आपको वीडियो कैसी लगी है। तो यहाँ पे हम इसको इसके ऑन the mark cut कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये वाली पट्टी हमारी कट चुकी है, इसे हम कपड़े के ऊपर जोड़ लेंगे। कपड़े के ऊपर बिल्कुल इस तरह आपने अगर तो आपकी ये पेस्टिंग वाली है तो प्रेस कर लीजिए, अदरवाइज़ इसको सिलाई लगाकर इस तरह रेडी कर लीजिए। इसके बाद साइड साइड से हमने कपड़ा कट कर लेना है। इसके साइडों में हम आधा आधा इंच कपड़ा छोड़कर बाकी सारा कपड़ा काट देंगे।
अब साइड में सिलाई लगाएंगे इसको फोल्ड करके। पहले कपड़े को काट देते हैं। इस तरह हमने इसको जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो सारा काट देना है। आधा इंच कपड़ा सिर्फ इसके साइडों में छोड़ना है। अब इसे इस तरह फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे ये वाली पट्टी हमारी बन चुकी है। इसकी साइड में हम पाइपिंग लगाते हैं। अगर आपके पास पाइपिंग है तो पाइपिंग लगाइए। मैं हल्की सी बारीक एक लेस लगा रही हूँ, तो यहाँ पे बारीक वाली लेस लगाकर इसको रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे इसको बिल्कुल बारीक बारीक दिखा रही हूँ जैसे हम पाइपिंग को दिखाते हैं। इसकी जो लुक होती है गले में बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट आती है, जो ये वाली बारीक वाली लेस होती है। इस तरह हमने इसके बिल्कुल किनारों किनारों पे पूरी पट्टी में इसको लगाकर रेडी कर लेना है। अब देखिए ये पट्टी हमारी रेडी हो चुकी है। अब हमने जो शर्ट है इसका सेंटर भी किया हुआ है। सेंटर का आपने निशान ज़रूर लगाना है, नहीं तो आपका गला टेढ़ा भी हो सकता है। अब हम इसके ऊपर रखकर इसको सिलेंगे। अब हमने इसे उल्टी तरफ रखना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब सबसे पहले पट्टी का सेंटर करना है। पीछे की पट्टी को आगे की पट्टी से मिलाकर इसको पहले हाफ कर लेंगे। हाफ करके यहाँ पे कट लगाएंगे। यहाँ पे एक निशान आपने ज़रूर बनाना है, ये सेंटर का निशान होगा। तो यहाँ पे हम जो बुकरम है उसको गले के बराबर रखेंगे। अब कपड़े का हिसाब नहीं देखना आपने, ऊपर वाले का, बुकरम का हिसाब देखना है। बुकरम को हम गले के बराबर रखेंगे और इसको हाफ से पहले सिल देंगे। यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में मैं सिलाई लगा कर आ रही हूँ। ये आपने बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो ये सिलाई है बिल्कुल सेंटर में लगनी चाहिए, यहाँ पे बिल्कुल भी टेढ़ा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे उल्टी तरफ हम इसको रख कर सिल रहे हैं, इसको पलटी करेंगे सीधी तरफ। अब हम इसके किनारे किनारे पे सिलाई लगा देंगे और दोनों साइड हमने इसी तरह इसके किनारे पे सिलाई लगानी है। इधर भी लगा देते हैं सिलाई को, फिर इसको हम बीच में से कट करके इसको पलटी करेंगे। तो यहाँ पे जो सिलाइयाँ हैं बुकरम के ऊपर नहीं आनी चाहिए, ये सिलाइयाँ बुकरम के नीचे लगेंगी, बिल्कुल साथ साथ लगेंगी बुकरम के। जो अगर हम सिलाई बुकरम के ऊपर लगा देते हैं तो वो फिनिशिंग नहीं आती है। तो यहाँ पे हम इसकी कटिंग कर देते हैं गले की, और बीच में से जो कॉर्नर है इसका, इसको भी काट देना है आपने। और चीज़ ध्यान रखना है इस चीज़ का कि कोई भी सिलाई कटनी नहीं चाहिए। अब ज़रा ज़रा सा इसको कट लगाने के बाद हम इसे पलटी करेंगे और पलटी करने के बाद दूसरी तरफ इसको सेंटर का निशान मिलाते हुए इसको हम सिल देंगे। यहाँ पे भी हमने एक बारीक सी लेस लगा देनी है बीच वाले हिस्से में, तो इसकी फिनिशिंग और भी ज़्यादा आ जाएगी। तो अगर आप पाइपिंग लगाना चाहते हो तो वो भी लगा सकते हो। ये मेरे पास लेस है जो वही लगा रही हूँ इसके अंदर, तो अंदर वाले गले में भी, अंदर वाले हिस्से में भी इसको लगाकर दिखा देंगे हल्का सा पाइपिंग को। तो इसको लगाकर मैं आपको दिखाती हूँ।
जब हम लेस को लगा रहे हैं तो इसका कॉर्नर है वो बहुत फिनिशिंग से आपने बनाना है, क्योंकि ये बिल्कुल आपकी नेकलाइन के नीचे आएगा। इसको आपने ध्यान से बनाना है, यहाँ पे बिल्कुल भी झोल वगैरह नहीं आना चाहिए। तो लीजिए यहाँ पे इस तरह लेस लग जाएगी। इसको हम पहले काट देते हैं। काटने के बाद इसका हमने कॉलर बनाना है और ये जो ऊपर से अनइक्वल होगा पट्टी लगाने के बाद उसे भी हमने कट कर देना है और साइडों में भी इसके सिलाई लगा देनी है। साइड में इसकी सिलाई लगाकर इसको रेडी करेंगे। अब देखिए इसकी दोनों तरफ सिलाई लग चुकी है। हमने इसको पहले हाफ कर लेना है। हाफ करने के बाद यहाँ पे जो अनइक्वल है, थोड़ा सा कपड़ा होता है जब हम इस पट्टी को लगाते हैं, उसकी हम फिनिशिंग दे लेंगे। फिनिशिंग देने के बाद हम तीरे जोड़ लेंगे पीछे के पल्ले में और फिर हम इस कॉलर को नापेंगे। अब यहाँ पे ये हमारा बैक वाला पल्ला है, इसमें मैंने डेढ़ इंच की काट डाल दी है। पिछले वाले पल्ले में आपने डेढ़ इंच की काट डालनी है, इससे ज़्यादा गला नहीं कट करना है। डेढ़ इंच का गला मैंने पीछे कट किया है। यहाँ पे हम नीचे वाले पल्ले को सीधा रखते हैं और ऊपर वाले पल्ले को उल्टा रखते हैं। इस तरह हमने इसके तीरे जोड़ लेने हैं दोनों तरफ। तीरे जोड़ने के बाद फिर कॉलर को नापना है। यहाँ पे तीरे हमारे जुड़ चुके हैं। यहाँ पे एक किनारे से हम कॉलर को नापना शुरू करेंगे। कपड़े को बिल्कुल खींचना नहीं है, इस तरह अपने सॉफ्ट हाथ से इस तरह पकड़ते हुए इसको नापना है। अगर आप खींच लोगे तो ना कॉलर आपका अभी बढ़ जाएगा, फिर लगाते समय आपके कॉलर में झोल आएगा। तो यहाँ पे जो टोटल आया है ये हमारे पास सत्रह इंच आया है। तो यहाँ पे जो कॉलर बनाना है वो साढ़े सोलह और सत्रह के बीच में बनेगा, इससे कम या ज़्यादा नहीं बनाना है। अब यहाँ पे हमने बुकरम ली है, इसकी जो लंबाई है वो चौदह इंच ली है हमने। इसको हम हाफ में फोल्ड कर लेते हैं, ये सात इंच का निशान आ जाएगा। और इसको हमने इसके अंदर हमने पहले बैंड कट करनी है, यानी कि राउंड कॉलर कट करना है। तो राउंड कॉलर कट करने का ये सबसे बेस्ट तरीका है। तो यहाँ पे हम पहले इसको मार्क करेंगे। तो इसकी जो पहले हम इसको इस तरह छः इंच का हमने गला कट किया है तो छः इंच का निशान लगा लेंगे। तो ये जो बुकरम की चौड़ाई है वो पाँच इंच तक आप ले लें। इस तरह हमने इसको मार्क कर लेना है और इसे इस तरह निशान बना लेना है। ये बुकरम की चौड़ाई हमारी पाँच है, जो बीच का हिस्सा है वो हमारा चार इंच है। यहाँ पे चार इंच है और एक इंच की पट्टी ऊपर रह गई है। इस तरह हम इसको गोलाई दे लेंगे। थोड़ा सा यू शेप में हम इसको करते हुए गोलाई देंगे और एक इंच की पट्टी ऊपर की तरफ कर लेंगे। जो कॉलर बनाना होता है राउंड वाला, उसकी जो पट्टी की चौड़ाई होती है एक से सवा इंच होनी चाहिए, इससे ज़्यादा आपने नहीं लेनी है। और इसको हम अब कट करेंगे। पहले हम ऊपर से कट कर देंगे इसको, फिर हमने अंदर से इसको काट कर पट्टी को निकाल लेना है।
अब देखिए पट्टी को हमने इस तरह कट कर लिया है और इसको हम इस तरह नाप लेंगे। जितना हमारा कॉलर है उतना रखेंगे। जैसे सत्रह इंच हमारा कॉलर आया था, यहाँ पे सत्रह इंच का, पौने सत्रह इंच का, सत्रह से थोड़ा कम का निशान लगा लेंगे और इसे कट कर देंगे और ऊपर से थोड़ी सी गुलाई दे देंगे। तो ये हमारी कॉलर बैंड बन गई है। अब इसे कपड़े के ऊपर रखते हैं। कपड़े के ऊपर रखकर हमने इसको इस तरह पहले स्टिच कर लेना है। बिल्कुल बुकरम के ऊपर ऊपर किनारे किनारे पे हम एक एक सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे आपने बुकरम के नीचे नहीं लगानी है, अब बुकरम के बिल्कुल ऊपर लगानी है किनारे पे। अब नीचे के कपड़े को आधा इंच छोड़ते हुए हम इस तरह काट देंगे और इसका ऊपर का हिस्सा भी काट देते हैं। और इसे अब हमने नीचे वाले इस कपड़े को फोल्ड करना है। जो नीचे वाला कपड़ा हमने छोड़ा था उसे हम इस तरह फोल्ड करेंगे और अब इसे दूसरे कपड़े के ऊपर रखते हैं। एक कपड़ा और लेंगे, उसके ऊपर रखते हैं। अब कपड़ा हमारा सीधा होना चाहिए जिसके ऊपर रखना है और उसी तरह रखते हुए सेम सिलाई लगा लेंगे और नीचे की तरफ आधा इंच कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हम इसे इस तरह बीच में से काट देंगे और यहाँ पे आपने जो गुलाई है उसमें छोटे छोटे कट्स लगाने हैं और नीचे का कपड़ा भी आधा इंच छोड़ते हुए जो एक्स्ट्रा है वो सारा काट देते हैं। और यहाँ पे ऊपर की तरफ छोटे छोटे कट्स लगाते हुए हमने बैंड को इस तरह पलटी करना है। आप इसे अच्छी तरह प्रेस करके पलटी कर लें। तो यहाँ पे कॉलर हमारा बन चुका है। अब हमने इसे लगाना है। यहाँ पे उल्टी तरफ से लगाना शुरू करते हैं। शर्ट की जो उल्टी तरफ है वहाँ पे हम इसको रखेंगे, रखकर एक स्टिच लगा लेंगे। अब इसको सेट करते हुए लगाना है। कपड़ा बिल्कुल भी नहीं खींचना है, ना तो आपने कपड़ा खींचना है ना ही आपने कॉलर को खींचना है। बिल्कुल ढीले हाथों से रखते हुए लगाएंगे। मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। यहाँ पे हम जितना हमारा मार्जिन हमने छोड़ा हुआ है, जैसे आधे इंच के करीब हमने मार्जिन जो छोड़ा है उसे हम इस तरह रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। आप हल्का हल्का सा घुमाते रहिए और दोनों कपड़ों को नीचे और ऊपर वाले को बराबर करते हुए इसको सिलते जाइए। आपका जो कॉलर है बहुत ही परफेक्ट लगकर रेडी होगा। मैं वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करूँगी, पूरा कॉलर जोड़ना आपको बताऊँगी। यहाँ पे आपने इसे बस हल्के हाथों से रखते जाना है और सिलते जाना है। अब देखिए कॉलर हमारा बिल्कुल कंप्लीट आया है, बिल्कुल पूरा आया है जैसे मैं सिल रही हूँ। तो यहाँ पे हम इसे पहले पूरा बराबर करके रख लेंगे। एक बार मैं आपको थोड़ा क्लोज करके दिखाती हूँ। यहाँ पे हम इसे पहले बराबर करके रखेंगे एंड वाले हिस्से से, यहाँ पे इसे बराबर करेंगे और फिर हमने इसको सिलाई को लगाना है। ये चीज़ बिल्कुल एंड पे बराबर होनी चाहिए इस तरह। अब हम इसे दो से तीन टांके लगाकर इसे पक्का कर देंगे बिल्कुल।
अब कॉलर हमारा जुड़ गया है। अब हमने इसे सीधी तरह पलटी करना है। सीधी तरह पलटी करने के बाद इसके ऊपर से हम सिलाई लगाएंगे। जो यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा होगा इसे अंदर की तरफ पहले अच्छी तरह फोल्ड कर लेते हैं। फोल्ड करने के बाद बिल्कुल किनारे किनारे पे इसके सिलाई लगा देंगे। और सिलाई लगाने के बाद ये जो हमारा कॉलर है ये बनकर रेडी है। और बहुत ही ईजी तरीके से मैंने आपको ये सारा जो प्रोसेस है वो बताया है। तो चलिए इसको पहले कंप्लीट कर कर फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो लीजिए गला हमारा बनकर तैयार हो गया है। मैंने यहाँ पे पर्ल्स वाले जो बटन्स होते हैं वो लगाए हैं इसके सेंटर में और बिल्कुल मैचिंग करके लगाए हैं। तो देखिए बहुत ही परफेक्ट ये नेक बना है और यहाँ पे बी प्लैकेट में हमारा राउंड कॉलर रेडी है। आपको वीडियो कैसा लगा है वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और जिन जिन की रिक्वेस्ट आज पूरी हुई है वो तो आप ज़रूर कमेंट करके हमें बताइएगा कि आपको ये गला चाहिए था। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे मिलेंगे किसी और डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।